सो हाय एवरीबॉडी, कैसे हो आप लोग? आप सभी को मेरा सादर जय जिनेंद्र। तो चलिए शुरुआत करते हैं एक बेहतरीन वीडियो के साथ जो आपके बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है। इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं कि किस तरह आप अपने छोटे कैपिटल को ग्रो कर सकते हो। देखिए, हर बिजनेस करने वाला बंदा अपने बिजनेस को डाइवर्सिफाई करता है ताकि उसके पास मल्टीपल सोर्सेज ऑफ इनकम बने। उसी तरह आज मैं आपको ट्रेडिंग में एक ऐसा मार्केट बताने वाला हूं जिससे आप अपने छोटे कैपिटल को दो गुना, पाँच गुना, दस गुना तक कर सकते हो। तो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को एंड तक देखना, राइट, और कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की without wasting any further time. आप सभी से निवेदन है एक बार कमेंट सेक्शन में जय श्री गणेश कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आपके कैपिटल को ग्रो करने की जर्नी। फर्स्ट थिंग फर्स्ट, मैं अज्यूम करता हूं कि आपकी कैपिटल है दस हजार रुपए। अब दस हजार से अगर आप स्टॉक मार्केट में एंटर करते हो तो आप ऑप्शंस ट्रेडिंग कर सकते हो, आप इंट्राडे में स्टॉक्स को ट्रेड कर सकते हो। जब मैं ऑप्शंस की बात करता हूं तो वहां पे दो टाइप की ट्रेडिंग होती है, options buying and option selling. Options buying, जैसा कि आप जानते हो, यहां पे हर trader का एक दुश्मन है जिसका नाम है टाइम डीके, जिसकी वजह से हर ऑप्शन बायर अपने कैपिटल का नुकसान कर रहा है, क्योंकि वो दस में से सात बार अपना जो ट्रेड है उसमें नुकसान करता है। बिकॉज बहुत बार अगर ट्रेड उसके फेवर में भी जा रही है तो टाइम डीके की वजह से उसको नुकसान होता है। कितनी बार तो ऐसा होता है कि मार्केट वहीं खड़ी है जहां पे आपने एंटर किया था, लेकिन टाइम डीके की वजह से आपका स्टॉप लॉस कट जाता है। और जब टाइम डीके की वजह से किसी trader को नुकसान होता है तो वो क्या सोचता है कि यार मार्केट ही खराब है, उसका फालतू में नुकसान हो रहा है, उसका कॉन्फिडेंस चला जाता है ऑल टाइम लो पर। And remember one thing, skill से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कॉन्फिडेंस, और जिस दिन आपका कॉन्फिडेंस नीचे गया उस दिन आपका कैपिटल भी खत्म हो जाता है। दूसरी चीज़ आप क्या कर सकते हो ऑप्शंस में, ऑप्शन सेलिंग। ऑप्शन सेलिंग में हर trader के पास एज है कि वो दस में से सात बार घर पर पैसा लेके आएगा, लेकिन ऑप्शन सेलिंग में आपकी जो रिक्वायरमेंट ऑफ कैपिटल है वो बॉस है करीबन एक लाख से सवा लाख तक। तो अगर आपकी कैपिटल छोटी है तो आप ऑप्शन सेलिंग तो नहीं कर सकते हो। अब आपके पास दूसरा ऑप्शन क्या है कि आप स्टॉक्स में ट्रेड्स बनाओ, जो एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। स्टॉक्स में जब आप ट्रेड्स बनाते हो तो आप प्राइस एक्शन को सीखते हो, स्टॉक्स में आपकी एक्यूरेसी भी बड़ी होती है और आपको इंट्राडे में अच्छे प्राइस एक्शन मिल जाते हैं। लेकिन इंडियन मार्केट में जब आप स्टॉक्स में ट्रेड्स बनाते हो तो आपको फाइव एक्स तक का लेवरेज मिलता है। अगर आप एक बिगिनर trader हो तो आप स्टॉक्स में भी ट्रेड कर सकते हो और आपको हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर हर दिन मॉर्निंग में सेक्टोरल एनालिसिस मिलता है कि भाई साहब कौन सा सेक्टर स्ट्रांग है, कौन सा सेक्टर वीक है, कौन से स्टॉक में आपको काम करना है वो भी आपको बताया जाता है। और कोई भी इंस्ट्रूमेंट हो, ट्रेड करने के लिए आपको सिर्फ एक ही चीज़ चाहिए, वो है कुमार कैंडल। और मैं आपसे निवेदन करूंगा कि जब तक इलेक्शंस के रिजल्ट्स नहीं आ जाते हैं, कृपया करके ऑप्शंस बाइंग में पैसा डाल के अपने कैपिटल को वाइप आउट ना करें, क्योंकि इलेक्शंस तक अपना मार्केट जो है वो होगा कंप्लीटली साइडवेज, और साइडवेज मार्केट में प्रीमियम का सिर्फ डीके होगा और आपकी कैपिटल जो है वो दिन ब दिन कम होती जाएगी। तो अब मैं आपको एक ऐसी इंस्ट्रूमेंट बताने वाला हूं जिसमें आपका टाइम डीके भी नहीं होगा, प्लस आपको ज़्यादा लेवरेज मिलेगा, हंड्रेड एक्स तक का लेवरेज। ये लेवरेज आपको स्टॉक्स में नहीं मिल रहा है। तो आपको अगर आपके कैपिटल को दस हज़ार से एक लाख पे लेके जाना है तो वो स्टॉक ट्रेडिंग से पॉसिबल नहीं है, तो आपको ट्राई करना पड़ेगा forex trading. Forex trading एक ऐसा मार्केट है जो 24 आवर्स ओपन है। And the best part is, समझिए आप एक वर्किंग प्रोफेशनल हो, आप जॉब करते हो, आप मार्केट आवर्स के बाद ट्रेड करना चाहते हो, तो भी आप FOREX मार्केट के अंदर टाइम निकाल कर बढ़िया पैसा जनरेट कर सकते हो, बिकॉज यहाँ पे प्राइस एक्शन बहुत सुंदर काम करता है। और आपके Trade with Kumar चैनल की जितनी भी स्ट्रैटेजीज है, अगर आप उसको भी फॉलो कर लोगे तो ईजिली आप अपने कैपिटल को ग्रो कर पाओगे। यहाँ पे ना ही टाइम डीके है, यहाँ पे ना ही अननेसेसरी ट्रैपिंग होती है, सिंपल स्मूथ प्राइस एक्शन है, लिक्विडिटी बहुत बढ़िया है, इत्मीनान से ट्रेड लेने का, गैप अप गैप डाउन का टेंशन नहीं लेने का। बिकॉज अगर आपने स्टॉक्स के अंदर भी ट्रेड बनाई है, अज्यूम करते हैं कि आप स्टॉक्स में ट्रेड बनाते हो, स्टॉक में ऑप्शंस के अंदर ट्रेड बनाते हो, आपने खरीदा कॉल और वहां पे रशिया यूक्रेन का कुछ वॉर हो गया और कल मार्केट बड़े गैप डाउन से खुलता है, तो अब आपने क्या गलती की कि आपको आपके कॉल वाली पोजीशन में नुकसान लेना पड़ रहा है बिकॉज बाहर कुछ हुआ है। देखिए, जब आप ऑप्शंस के अंदर ट्रेडिंग बनाते हैं, उस ऑप्शंस को नेक्स्ट दिन कैरी फॉरवर्ड करते हो तो उसमें स्टॉप लॉस तो लगता नहीं है। इसका मतलब जितना पैसा आप वहां पे लगाए हो वो सारी की सारी कैपिटल इज एट रिस्क अगर कल मार्केट आपके अगेंस्ट गैप अप या गैप डाउन में ओपन होता है। तो आप सभी से निवेदन करूंगा that first thing first, make sure कि इलेक्शंस तक आपने अपनी FOREX ट्रेडिंग जर्नी की शुरुआत कर दी है। और अगर आप FOREX ट्रेडिंग करना चाहते हो, I am sure you are looking out for a broker, तो आपके लिए हमारा सजेस्टेड ब्रोकर है एक्सनेस। इसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जब आप हमारे एफिलिएट अकाउंट से अपना अकाउंट ओपन करते हो, we also add you to our private community which is no less than a full fledged course, जहां पे आपको लाइव मार्केट में अपने सेटअप के एग्जीक्यूशंस के साथ बताया जाता है कि एंट्री कहां बनानी है, एसएल कहां रखना है। आप सिर्फ एक बार सिर्फ वीकेंड की ट्रेड्स देखिए कि हम क्रिप्टो में क्या ज़बरदस्त ट्रेड्स बनाए हैं। ठीक है, छोटे-छोटे अकाउंट लोग अपना ग्रो कर रहे हैं क्रिप्टो ट्रेडिंग, FOREX ट्रेडिंग से, और इतने बढ़िया तरीके से ट्रेड्स बना रहे हैं that I am personally proud of all these guys. ये देखिए स्वाति रस्तोगी, इनका मुझे मैसेज आया, थैंक यू सर। नीचे दी हुई लिंक पर क्लिक करके आप एक्सनेस में अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो। Simply have to click on register and आगे का फर्दर जो प्रोसेस है ये सारा का सारा कैसे किया जाता है उसके ऊपर भी डिटेल वीडियो मैंने बनाया है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फॉरेक्स ट्रेडिंग जर्नी आप अपनी शुरुआत कर लीजिए। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि आप फॉरेक्स मार्केट में अपने दस हज़ार के कैपिटल से क्या-क्या इंस्ट्रूमेंट्स को ट्रेड कर सकते हो और आपको उस इंस्ट्रूमेंट में कितने लॉट लगाने या कितना कैपिटल लगाना है। देखिए फर्स्ट थिंग फर्स्ट, आपसे एक निवेदन रहेगा कि मैंने फॉरेक्स ट्रेडिंग के ऊपर ना एक बहुत ही बढ़िया बिगनर फ्रेंडली वीडियो बनाया है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखिए पंद्रह से अठारह मिनट का वीडियो है, उसमें फॉरेक्स ट्रेडिंग क्या है, पिप कैलकुलेशन क्या होता है, उसमें मैंने ये भी बताया है कि ऑर्डर प्लेस कैसे किया जाता है, एक्सनेस प्लेटफॉर्म को कैसे यूज़ करना है। तो उस वीडियो को कृपया करके एंड तक देखिए। अब अगर आप एक बिगनर हो तो मैं चाहता हूँ कि आप फोकस्ड रहिए, तो आप इन तीन इंस्ट्रूमेंट्स पर ध्यान दीजिए। क्या है वो? गोल्ड, जिसको हम X A U U S D कहते हैं, फिर E U R U S D और उसके बाद G B P U S D. अब मैं आपको बताने वाला हूं कि जब भी आप इन इंस्ट्रूमेंट्स को ट्रेड करोगे तो आपको मैक्सिमम कितना एस एल रखना चाहिए। जब मैं गोल्ड की बात करूं तो वहां पे आप रखेंगे पाँच डॉलर का एस एल, यानी कि पचास पिप। E U R U S D में आपको रखना है पाँच पिप का S L, G B P U S D में पाँच पिप का एस एल। पिप वर्ड से घबराइए मत, जिस तरह हम इंडियन मार्केट में बोलते हैं ना बैंक निफ्टी दस पॉइंट से ऊपर गई, पंद्रह पॉइंट से ऊपर गई, पचास पॉइंट से ऊपर गई, तो खेल पॉइंट्स का ही है और ये पॉइंट्स आप चार्ट के ऊपर डायरेक्टली कैलकुलेट कर सकते हो। कैसे करते हो मैं आपको बताऊंगा, टेंशन मत लीजिए, ठीक है। तो अगर आप एक लॉट में काम करते हो, अब आप बोलोगे एक लॉट तो मिनिमम लॉट हो गया ना, ये अपने इंडियन मार्केट जैसा नहीं है। आप एक लॉट में काम कर सकते हो, आप पॉइंट वन लॉट में काम कर सकते हो और आप पॉइंट जीरो वन लॉट में भी काम कर सकते हो अपने रिस्क के अनुसार। ये बात समझ में आया? तो अगर आप एक लॉट में काम करते हो with a five dollar S L in gold, तो आपका पर लॉट रिस्क होगा पाँच सौ डॉलर। आप बोलोगे जय भाई ये तो बहुत ज़्यादा हो गया, ज़्यादा तो हो गया है, लेकिन आप यहाँ पे पॉइंट वन लॉट से भी काम कर सकते हो। कितना रिस्क होगा? पचास, पचास डॉलर, मतलब कितना? पाँच हज़ार का रिस्क। अब आपकी कैपिटल दस हज़ार है तो यार ये रिस्क भी ज़्यादा है, लेकिन आप पॉइंट जीरो वन लॉट से भी तो काम कर सकते हो। तो अगर आप गोल्ड ट्रेड कर रहे हो तो आपको पॉइंट जीरो वन लॉट से काम करना है, जहां पे आपकी पर ट्रेड रिस्क होगी मात्र पाँच सौ रुपये, और यहाँ पे टाइम डी के नहीं है, आपकी एक्यूरेसी भी टॉप नॉच होगी, ज़्यादा होगी। तो टेंशन मत लो कि दस हज़ार रुपये के ऊपर पाँच सौ रिस्क कर रहे हो, भाई साहब दूसरा तीसरा ट्रेड लोगे तो वो प्रॉफिटेबल ही होना है। तो गोल्ड के अंदर प्राइस एक्शन इतना बेहतरीन काम करता है कि आप दस में से सात बार तो लिख के रखो, आप सही होने हो। उसके बाद अगर आप E U R U S D में ट्रेड करते हो, देखो गोल्ड एक बड़ा इंस्ट्रूमेंट है, E U R U S D, G B P U S D उससे छोटा इंस्ट्रूमेंट है। यहाँ पे आपको मैक्सिमम एस एल कितना रखना है? पाँच पिप का। कितना? पाँच पिप का। अगर आप एक लॉट में काम करते हो तो आपका रिस्क कितना होगा? पचास डॉलर। पचास डॉलर मतलब कितना रिस्क हो गया? करीबन पाँच हज़ार रुपये, ये अभी भी ज़्यादा है, ठीक है। लेकिन अगर आप पॉइंट वन जीरो लॉट में काम करते हो तो आपका रिस्क होगा पाँच डॉलर, मतलब पाँच सौ रुपये। दस हज़ार का कैपिटल है, पाँच सौ रुपये का तो रिस्क ले ही सकते हो। और सेम केस है G B P U S D के लिए।
अगर पॉइंट वन लॉट में काम कर रहे हो तो आपका रिस्क कितना है, पाँच डॉलर का। अब अगर आप पॉइंट जीरो वन लॉट में काम करोगे तो आपको पाँच पिप के एसएल पे मार्केट को पॉइंट फाइव डॉलर देना पड़ेगा, जो जाता है करीबन पचास रुपये। अब इतना कम रिस्क भी नहीं लेना है, रिस्क है तो इश्क है। तो अब मैं आपको पूरा का पूरा चीज़ कंक्लूड करके बता रहा हूं कि अगर आप गोल्ड में ट्रेड बना रहे हो तो आप करोगे पॉइंट जीरो वन लॉट से। जब आप ऐसा करते हो तब भी आपका रिस्क कितना होगा, मात्र पाँच सौ रुपये। और अगर आप E U R U S D या G B P U S D में काम कर रहे हो तो आपको काम करना है पॉइंट वन लॉट से, तब भी आपका रिस्क कितना होगा, पाँच सौ रुपये। तो एक बार कमेंट सेक्शन में बताओ क्या मैंने आपकी लॉट साइज की प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया है कि नहीं। अगर कर दिया है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में थैंक यू बोलना कि जय भाई इतना सिंपल तरीके से आपने वीडियो बना दिया है। अब मैं क्या करूंगा ना, आपको बताऊंगा कि ये पाँच पिप का एसएल, पाँच डॉलर का एसएल चार्ट के ऊपर कैसे लगाते हैं। सो गाइज ये है गोल्ड का chart on a five minutes time frame. Assume करते हैं कि आपको इस रेड कैंडल के हाई के ऊपर गोल्ड में बाइंग करनी है, तो आप सिंपली यहाँ पे जाओगे, आप लॉन्ग पोजीशन को उठाओगे और जैसा कि मैंने आपसे कहा आपको मैक्सिमम पाँच डॉलर का एसएल रखना है। जैसा कि आप नीचे देख सकते हो यहाँ पे आपने कितना एसएल रखना है, मैक्सिमम पाँच डॉलर का एसएल आपने प्लान करना है। अब अगर आप इस ट्रेड को बनाओगे with point zero one lot, point कितना, जीरो वन, ना एक लॉट में बनाना है ना आपको पॉइंट वन में बनाना है, आप पॉइंट जीरो वन लॉट का एग्जीक्यूट करोगे ट्रेड और इस ट्रेड के अंदर अगर आपका एसएल चला गया तो आपको मात्र पाँच सौ रुपये का नुकसान इस स्पेसिफिक ट्रेड में होगा। तो ज़्यादा आप घबराइए मत, सारी चीज़ें आपके पास चार्ट के ऊपर आपको मिल जाएगी। सेम चीज़ मैं आपको E U R U S D और G B P U S D के लिए बताता हूँ। अज्यूम करते हैं कि आप E U R U S D में शॉर्ट पोजीशन बनाना चाहते हो बिकॉज मार्केट ने इस पर्टिकुलर लेवल का सपोर्ट का ब्रेकडाउन दिया है, तो आपको E U R U S D में सिर्फ पाँच पिप का एसएल रखना है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो फाइव पॉइंट जीरो, पाँच पिप का एसएल ही प्लान करना है। और अगर आप पॉइंट वन लॉट से इस ट्रेड को एग्जीक्यूट करते हो, कितना, पॉइंट वन, not point zero one, ठीक है, पॉइंट वन लॉट से अगर आप इस ट्रेड को एग्जीक्यूट करोगे देन अगेन आपका पाँच सौ रुपये से ऊपर का नुकसान नहीं होगा। और यही रिस्क मैनेजमेंट रूल आपको फॉलो करना है। If your capital is ten thousand, one lakh, I don't know आपका कितना कैपिटल है, लेकिन टेन थाउजेंड के कैपिटल को आप बेस रखकर कैलकुलेट करो कि आपको एक लाख के कैपिटल के ऊपर कितना ट्रेड बनाना है, कितना लॉट उठाना है मार्केट से। अगर इस चीज़ को फॉलो करोगे तो आप बेयर मिनिमम मार्केट में लगातार बीस ट्रेड ले पाओगे। और मुझे एक बात बताइए, क्या ऐसा पॉसिबल है कि Trade with Kumar के सेटअप के साथ आप ट्रेड बना रहे हो और आप बीस ट्रेड लगातार मार्केट में नहीं ले पाओगे? बॉस, दूसरा तीसरा ट्रेड ही आपका बड़ा ट्रेड आपको मिल जाएगा। सिंपली फॉलो द सेटअप्स, इस रिस्क मैनेजमेंट रूल को फॉलो करो। अगर आप इस रिस्क मैनेजमेंट रूल को फॉलो करोगे तो आप मार्केट में मिनिमम बीस ट्रेड तो ले ही पाओगे। और जितना मैंने आपको तैयार कर दिया है ठीक है ना। आपको मालूम है 20 trades are more than enough for you to grow your capital. अब मैं आपको एक्सनेस के प्लेटफॉर्म पे दिखाता हूँ, इतनी बढ़िया चीज़ है, जब आप ट्रेड लेते हो ना, राइट, तभी आपको बता देगा कि इनकेस अगर आपका एसएल कटा तो आपको कितना नुकसान आएगा। तो ट्रेड लेते वक्त ही आपको मालूम है कि यार मेरा तो पूरा का पूरा रिस्क जो है ना वो कंट्रोल में है। दोस्तों आज संडे है जब ये वीडियो मैं आपके लिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अब आज FOREX मार्केट बंद है, लेकिन आप एक्सनेस पर बीटीसी में भी ट्रेड्स बना सकते हो। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे मार्केट ने एक डबल बॉटम का स्ट्रक्चर बनाया है और अज्यूम करिए कि मुझे यहाँ पे मार्केट भाव के ऊपर बीटीसी के अंदर बाइंग करनी है, तो सिंपली राइट हैंड साइड पे हम लोग बाइंग क्लिक कर सकते हैं। अगर आप मार्केट भाव पे बाय करना चाहते हो आप डायरेक्टली मार्केट ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। अब देखो मैं एक स्टॉप लॉस ऑर्डर ऐड करता हूँ, ठीक है, मुझे स्टॉप लॉस रखना है इस स्पेसिफिक जोन के नीचे, इस रेड कैंडल लो के नीचे। अगर मैं पॉइंट जीरो वन लॉट से बीटीसी को उठाता हूँ करंट मार्केट ऑर्डर पे, मेरा एसएल कटेगा तो मुझे कितना नुकसान होगा, मात्र चार dollar. That means it is within my risk appetite of five hundred bucks. अगर दस हज़ार का कैपिटल है तो आप ये ट्रेड इजीली ले सकते हो। अज्यूम करते हैं कि आपका दस हज़ार नहीं, आपका कैपिटल कितना है बताएं, आपका कैपिटल एक लाख रुपए, तो आप क्या करोगे यहाँ पे पॉइंट वन लॉट कर लीजिए। अब देखिए चालीस डॉलर, चालीस डॉलर मतलब कितना हो गया, चार हज़ार का रिस्क। तो एक लाख के ऊपर आपका रिस्क कितना हो गया, चार हज़ार रुपये। तो ये भी आपके रिस्क एपेटाइट के विदिन है, तो मैं इस ट्रेड को यहीं पे एग्जीक्यूट कर सकता हूँ। अब इसी तरह आपको आपका जो रिस्क है वो ट्रेड लेते ही मालूम पड़ जाएगा। अब इससे ईजी और क्या हो सकता है मेरे दोस्तों, ज़रूर मुझे कमेंट करके बताओ अगर आपको ये रिस्क मैनेजमेंट वाला वीडियो ऑन पोजीशन साइजिंग बढ़िया लगा हो तो। और अगर आपको FOREX ट्रेडिंग के ऊपर ये वीडियोस बढ़िया लग रहे हैं तो अपना प्यार बरसाइए कमेंट सेक्शन में, इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा कि यार मैं ऐसे ट्रेड्स और बनाऊं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को यहीं पे क्लोज करते हैं। Thank you so much.